हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, बैंक निफ्टी की वीडियो आपको प्रोवाइड की जा चुकी है। अगर आप देखेंगे कोई मोमेंटम आपको नहीं देखने को मिला। हालांकि अगर आप देखेंगे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिली थी, लेकिन इस पे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था क्योंकि बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं सपोर्ट ले रहा था 44,000 के आसपास और फिर नीचे प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी सपोर्ट था। ये चीजें हमने बैंक निफ्टी वाली वीडियो में डिटेल में डिस्कस की है। आइए अब हम यहाँ पे डिस्कशन करते हैं निफ्टी 50 के बारे में। अगर आप निफ्टी 50 के बारे में देखेंगे आपका एक स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा। क्या स्टॉप लॉस था वो भी मैं आपके साथ डिस्कशन कर देता हूँ। मार्केट में जो एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, पहली कैंडल बनी, मार्केट ने यहाँ पे सीधे सीधे फॉर्म किया, आपको एक ट्रेडिंग डे हाई दे दिया, नीचे की तरफ आपको दे दिया ट्रेडिंग डे लो। फिर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, आपको यहाँ पे प्रीवियस डे हाई का भी ब्रेकआउट देखने को मिला, प्लस आपको ट्रेडिंग डे हाई का भी यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला। आपके लिए यहाँ पे सेटअप करा था, फिर मार्केट में अचानक से रिवर्सल आया, यहाँ पे आपका एक एसएल हिट हुआ होगा। फिर कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे मार्केट ने अपने ट्रेडिंग डे लो पे सपोर्ट लिया और फिर इसी रेंज के अंदर मार्केट बंद हो गया। अगर आप ध्यान देखेंगे इस रेंज से मार्केट नहीं निकला। जब मार्केट ने हमें एक आइडिया दे दिया कि यहाँ पे ट्रेडिंग डे हाई बना रखा है, यहाँ पे ट्रेडिंग डे लो मार्केट ने बना दिया, नया ट्रेडिंग डे लो ये बना दिया मार्केट ने जो कि प्रीवियस डे क्लोजिंग के पास में है, या तो मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके नीचे चलता, तब हमें नेगेटिव साइड पोजीशन लेने के बारे में सोचते, या फिर मार्केट ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट देके ऊपर चलता, यहाँ पे पोजीशन लेने के बारे में सोचते कि पॉजिटिव साइड मार्केट में पोजीशन ले सकते थे, लेकिन मार्केट इसी बीच घूम गया। तो यहां से हमें क्या लर्निंग मिलती है? देखो, कंट्रोल में बैठना, मैंने आपको कल भी समझाया था कि आपको अपने आप पे कंट्रोल करना आना चाहिए जब आपको पता है कि कोई ट्रेड नहीं बन रहा है। अब यहां पे जो आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा, समझो चीजों को, रेंज का आपको पता चल चुका है कि मार्केट ने एक रेंज, तो यहां पे सिर्फ और सिर्फ बैठना था। ये मार्केट धीरे धीरे मोमेंटम दे रहा था, अगर यहां पे मार्केट इसका ब्रेकआउट देता तभी आपके लिए अपॉर्चुनिटी बनती। ठीक वैसे अगर मार्केट यहां पे जब आया था, जब मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे देता, या फिर यहां पे, चलो ये तो लास्ट टाइम था, लास्ट टाइम के तो मैं आपको अवॉइड करता हूं कि आपको अवॉइड ही करना चाहिए, तो यहां पे आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी बन सकती थी। मार्केट ये टाइम स्पेंड कर रहा था, फिर ब्रेकआउट दे देता, या ब्रेकआउट देके एक रीटेस्ट करके एक बेहतरीन सा प्राइस एक्शन बना देता, तो तभी एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मार्केट में पकड़ी जा सकती थी। इन सिचुएशंस को आपको समझना पड़ेगा मार्केट में। अगर मार्केट के साथ आपको डील करनी है, एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर के रूप में आपको रहना है, तो इन सिचुएशंस को आपको समझना पड़ेगा कि कहां पे आपको अवॉइड करना है, क्योंकि काफी लोग यहीं पे बोर हो जाते हैं कि मार्केट पूरे दिन कुछ भी नहीं दे रहा, चलो एक ट्रेंड लाइन जबरदस्ती ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी, फिर आपने देखा कि भाई यहाँ पे ब्रेक डाउन दे दिया, यहाँ पे हम नेगेटिव साइड पोजीशन बना लेते हैं। देखो स्कैल्पिंग करने के तरीके अलग होते हैं। अगर आप एक लॉन्ग पोजीशन लेना चाहते हैं, चलो मार्केट ने यहाँ पे आपको ब्रेकडाउन दिया, आप खुद ही सोचो इस साइडवेज मोमेंटम में क्या प्रीमियम बढ़ पाए होंगे? एज ए ऑप्शन बायर आपको समझना पड़ेगा, आपको क्विक मोमेंटम पकड़ने पड़ेंगे। जो ये क्विक मोमेंटम आते हैं इन्हें छोड़ना नहीं पड़ेगा, तभी जाके यहां से आप कुछ प्रॉफिट निकाल सकते हो। अब इस तरह के साइडवेज मोमेंटम में जो ये यहाँ पे फ्लक्चुएशन आएंगे थोड़े थोड़े, ये आपके प्रीमियम को खाते रहेंगे। इसमें सोचो आपका क्या प्रीमियम बढ़ा होगा, या तो आसपास ही होगा या कुछ घट ही गया होगा टाइम डिके के हिसाब से। तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेगी, किस दिन अवॉइड करना है, किस दिन लॉन्ग पोजीशन लेके जानी है, या यहाँ पे जबरदस्ती की ट्रेंड लाइन, जबरदस्ती के सपोर्ट, जबरदस्ती के रेजिस्टेंस को अवॉइड करना पड़ेगा आपको। मार्केट में समझो कि आपको किस तरीके से ट्रैप किया जा रहा है या कहाँ पे आपको लॉन्ग पोजीशन मिल सकती है, वो चीजें आपको समझनी पड़ेगी। आइए कुछ चीजों पे और नजर डालते हैं। जैसे कि हमें पता है नीचे की तरफ इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है 19,200, ऊपर की तरफ इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है 19,600। ये क्यों मैंने ड्रॉ किए, काफी दिनों से हम डिस्कस कर रहे हैं। जब तक इससे ऊपर नहीं निकलता हम अग्रेसिव बाइंग नहीं करेंगे, जब तक इससे नीचे नहीं निकलता हम एग्रेसिव सेलिंग नहीं करेंगे। इसके बीच हम प्राइस एक्शन के हिसाब से काम करते रहेंगे। इसके अलावा कौन कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं, इस वाले जोन में हमें इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, क्योंकि पहले भी मार्केट यहीं पे सपोर्ट लेके बाउंस कर चुका है और पहले भी अगर आप देखेंगे कई बार मार्केट आया इस जोन में सपोर्ट लेके गया है। वहीं ऊपर बात करेंगे, इस जोन में आपको मार्केट ने पहले भी रेजिस्टेंस दिखाया है और यहाँ पे भी अभी भी रेजिस्टेंस मार्केट दिखा रहा है। इनके अलावा ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए 19,600 और 19,200, क्योंकि अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट देके प्राइस सस्टेन कर गया तो एक एग्रेसिव बाइंग की जा सकती है, या फिर इसके नीचे ब्रेकडाउन देके प्राइस नीचे सस्टेन कर गया तो हम नेगेटिव साइड पोजीशंस के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पे ये चीजें क्लियर हो गई, इसलिए मैंने ये जल्दी जल्दी से पार्ट खत्म किया क्योंकि हम पहले ही काफी डिस्कशन इसके बारे में कर चुके हैं। अब यहाँ पे पूरा सिनेरियो समझने की कोशिश करते हैं कि कल के लिए हम अपने हिसाब से चीजों को प्लान कैसे कर सकते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट चीज होगी हमारे लिए ये वाला जोन, ये हो गया Previous Day High. नीचे की तरफ हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन हो गया ये, ये हो गया प्रीवियस डे लो। हम ये देख रहे हैं प्रीवियस डे लो और प्रीवियस डे क्लोजिंग दोनों ही पास में है, ये चीजें हम यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, ध्यान से समझो, क्या आपको पॉजिटिव साइड पोजीशंस लेनी चाहिए? दोस्तों लॉन्ग पोजीशन नहीं लेनी है, लेकिन आप एक पोजीशन बना सकते हैं जिसमें आप मोमेंटम पकड़ सकते हैं Previous Day High तक, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे मार्केट ने एक साइडवेज मोमेंटम भी दिखाया, यहाँ तक आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनेगा यही रेजिस्टेंस बनेगा, और यहाँ तक आप देखेंगे लगभग लगभग आपको काफी पॉइंट का मोमेंटम मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर मार्केट टाइम स्पेंड करके Previous Day High का ब्रेकआउट दे देता है तो आपके लिए Previous Day High का ब्रेकआउट का सेटअप भी काम करेगा। अगर सीधे सीधे ब्रेकआउट दे रहे हैं तो नई पोजीशन आपको शुरुआत में नहीं बनानी है, क्योंकि पहले भी अगर आप ऑब्जर्व करेंगे 14 का अगर आप देखेंगे 14 के इस वाले जोन से मार्केट गिरा था, 16 का भी आप देखेंगे इसी जोन से मार्केट गिरा था। तो इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस फिर यहाँ पे इस वाले जोन में मार्केट का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो बेहतर ये रहेगा मार्केट पहले टाइम स्पेंड करे, ब्रेकआउट दे दे, ब्रेकआउट दे रहा है तो रिटेस्ट करके फिर ब्रेकआउट दे दे, तब आप पोजीशन को कंटिन्यू कर सकते हैं। इन चीजों का आपको ध्यान रखना है। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे आप क्या कर सकते हैं, इस सिचुएशन पे आपको यहाँ पे प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन होने देना है। अगर मार्केट इसके डे लो का ब्रेकडाउन देके प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपके लिए पहला सपोर्ट इस वाले जोन में बनता हुआ दिखाई देगा। इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आप देखेंगे जो ट्वेंटी फर्स्ट का डे लो है ये आपके लिए अगला सपोर्ट जोन बनेगा। इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो 18 का डे लो है ये आपके लिए अगला सपोर्ट जोन बनता हुआ दिखाई देगा। वहीं पे अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, उस सिचुएशन में आप क्या कर सकते हैं, उस सिचुएशन पे आपका पूरा फोकस रहेगा प्रीवियस डे हाई पे। इससे कितनी दूर या कितनी नजदीक आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि 14 और 16 को हमें इन जोन से रिजेक्शन देखने को मिले थे। वही सेम चीज हमने इलेवेंथ को भी देखी थी, मार्केट ने इस पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में काम किया था। तो हम इसे ड्रॉ कर देंगे। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग दे रहा है, ब्रेकआउट दे रहा है, तो आप पॉजिटिव साइड अगर जाने की कोशिश कर रहे हैं तो आपके लिए पहला रेजिस्टेंस यही बनने वाला है। लेकिन अगर मार्केट प्रीवियस डे हाई पे एज ए रेजिस्टेंस रेस्पेक्ट करता है तो आपको यहाँ पे नीचे की तरफ काफी बेहतरीन मोमेंटम मिल सकता है। प्रीवियस डे लो तक और क्लोजिंग तक आप यहाँ तक मार्केट को आते देख सकते हैं। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो नीचे की तरफ आपको पता है आपके लिए सपोर्ट जोन कहाँ पे होने वाले हैं। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है, इस सिचुएशन पे आप अपना पूरा फोकस करेंगे इस वाले जोन पे, यानी कि 19,340 के अराउंड। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है और ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है, फॉलोअर कैंडल बनती है, तो आपके लिए पहला सपोर्ट ये, उसके नीचे आपको सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये चीजें क्लियर होगी, यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट का लो पहला सपोर्ट और फिर यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो 18 का डे लो आपके लिए दूसरा सपोर्ट। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके बाउंस करता है तो कोई भी बाइंग मत कर लेना, पॉजिटिव साइड कोई भी पोजीशन मत बना लेना जब तक कि मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर नहीं चलना शुरू हो जाता। दोस्तों अगर कंटेंट पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहा है, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.